Hey everyone, welcome back to my video. तो कैसे हैं आप सब? तो आपको तो पता ही होगा कि आगे father's Day आ रही है, तो आज हम father's Day के लिए craft बनाएंगे और बहुत इंटरेस्टिंग वाली craft बनाएंगे। और हाँ, आज हम waste material का ही इस्तेमाल करेंगे। तो कौन सी चीज का आज हम इस्तेमाल करेंगे वो सब आप आगे वीडियो में जान जाएंगे। तो प्लीज प्लीज वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर देखिए। तो जो भी मेरे चैनल पे न्यू हो या फिर जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले आप सभी के पास पहुंच जाए। तो चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हमारे घर में रिसेंटली इनविटेशन आए थे, उसके साथ मुझे फ्री मिल गई थी ये दोनों इनविटेशन कार्ड। कार्ड के पीछे का हिस्सा प्लेन है, तो इसी के लिए मैंने कार्ड का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर कोई भी प्लेन paper शीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सेम साइज़ का कार्डबोर्ड मैंने कट करके रखा था, उसको हम क्या करेंगे ना, कार्ड के साथ चिपकाएंगे। तो चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर कैमलिन वाइट glue का इस्तेमाल किया है। अगर आप सभी के पास फेविकॉल है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से चिपकाने के बाद इसका जो साइड है, साइड को कवर करने के लिए हम paper tape का इस्तेमाल करेंगे। तो आप यहाँ पर न्यूज़पेपर या फिर टिश्यू paper का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने अच्छे से paper tape को चिपका दिया है, मतलब कि कवर कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे ना, फ्रेम बनाएंगे। तो फ्रेम बनाने के लिए भी मेरे पास और एक इनविटेशन कार्ड था, उसी के मदद से मैंने चार स्ट्रिप कट किया था, उसको हम फ्रेम बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो पेंसिल के मदद से मैंने पहले इस तरह से ड्रॉ कर लिया है। अभी हम इसको क्या करेंगे ना, कट करेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। अभी हम इसको यहाँ पर चिपकाएंगे। तो इसी तरह से हम चारों तरफ फ्रेम चिपकाएंगे, एक फ्रेम वाला लुक भी आ जाएगा। तो उसके बाद हम इसको अच्छे से ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो अच्छे से ड्राई हो जाने के बाद हम इसको कलर करेंगे। तो कलर करने के लिए मैंने यहाँ पर वाइट एक्रेलिक कलर का इस्तेमाल किया है। तो आप सोच रहे होंगे कि सरफेस तो वाइट था, मैंने वाइट कलर का इस्तेमाल फिर से क्यों किया? क्योंकि हम जो भी कलर करेंगे, अगर वाइट कलर नहीं करेंगे तो उसका जो ग्लो है, ग्लो नहीं आएगा। तो उसके बाद हम यहाँ पर स्किन कलर और ब्राउन कलर का इस्तेमाल करेंगे। तो पहले ब्राउन कलर को फ्रेम में लगाएंगे और अंदर का जो सेंटर का हिस्सा है वहाँ पर हम स्किन कलर लगाएंगे। अगर आप सभी के पास ये वाला कलर नहीं है तो आप ब्राउन कलर में ढेर सारा वाइट कलर मिलाएंगे तो सेंटर का कलर आप सभी को मिल जाएगा। तो कलर करने के बाद हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे ice cream stick का। तो मैंने यहाँ पर दो ice cream stick का इस्तेमाल किया है। दोनों ice cream stick को ही हम छोटे-छोटे हिस्से में कट करेंगे और हाँ, स्क्वायर शेप के हिसाब से ही हम कट करेंगे।
तो देखिए मैंने यहाँ पर ice cream stick को छोटे छोटे हिस्से में कट कर लिया है। अभी हम craft के ऊपर ice cream stick को लगाएंगे। तो लगाने के लिए पहले मैंने यहाँ पर glue का इस्तेमाल किया है। तो उसके बाद ice cream stick को कुछ इस तरह से यहाँ पर हम चिपकाएंगे। तो ice cream stick को लगाने के बाद मैं यहाँ पर फादर और डॉटर लिखूंगी। आप अगर लड़के हो तो यहाँ पर फादर और सन लिख सकते हैं, आपके हिसाब से कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो दोनों वर्ड में जो कॉमन लेटर था वो ई था, तो उसी के लिए मैंने यहाँ पर ई को एक बार लिखा है। तो उसी के लिए ही मैंने कुछ इस तरह से ice cream stick को लगाया था, जैसे कि फादर का जो ई है और डॉटर का जो ई लेटर है दोनों एक ही बार हम लिखेंगे। तो देखिए मैंने इसको लिख लिया है अच्छे से, अच्छे से हमारा कलर भी ड्राई भी हो गया है। तो अभी हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे एमसील वाइट का। तो यहाँ पर आप कोई भी क्ले का इस्तेमाल कर सकते हैं।
दरअसल मैं यहाँ पर स्टोन का इस्तेमाल करना चाहती थी, तो मेरे पास स्टोन नहीं था, ना कि मुझे यहाँ पर मिला। तो उसी के लिए मैंने सोचा कि कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर क्ले का इस्तेमाल कर लेती हूँ। तो क्ले को मैंने कुछ इस तरह से शेप दे दिया है। इसी को हम क्या करेंगे ना, हमारी जो ice cream stick है उसके ऊपर हम लगाएंगे, मतलब कि जो सेंटर का हिस्सा है वहाँ पर हम लगाएंगे।
तो मैंने सोचा है कि यहाँ पर मैं क्ले की मदद से फादर और डॉटर बनाऊंगी। तो पहले हम फादर बना लेते हैं। तो उसके लिए मुझे हेड बनाना था जो कि मैंने बना लिया है। अभी हम बॉडी पार्ट बनाएंगे। तो बॉडी पार्ट बनाने के लिए क्ले को कुछ इस तरह से हम शेप देंगे और इसको भी हम जो हमारा हेड है उसके नीचे हम क्ले को लगाएंगे, मतलब कि ये वाला हिस्से को लगाएंगे। तो इसको हम लगाने के लिए फेविकॉल या फिर कैमलिन glue का इस्तेमाल करेंगे। और हाँ, हॉट glue और फेविक्विक का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिए। तो अभी हम बनाएंगे डॉटर। तो डॉटर बनाने के लिए मैंने क्ले को सर्कल शेप में बना लिया है, मतलब कि ये वाला जो हिस्सा है हमारा हेड है, तो उसको भी हम क्या करेंगे ना यहाँ पर चिपकाएंगे। तो चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर कैमलिन का वाइट glue इस्तेमाल किया है। अगर आप सभी के पास फेविकॉल है तो आप फेविकॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इसको यहाँ पर चिपकाने के बाद इसका भी हम बॉडी पार्ट बनाएंगे। तो क्ले को कुछ इस तरह से हम शेप देंगे और इसको यहाँ पर हम चिपकाएंगे। तो हमारा फादर और डॉटर तो बन गया है, पर यहाँ पर और एक चीज़ बाकी रह गई है। तो यहाँ पर हम फादर का हैंड बनाएंगे, मतलब कि एक ही हैंड बनाएंगे।
तो कुछ इस तरह से क्ले को हम उंगली के मदद से रोल करेंगे और रोल हो जाने के बाद क्ले को हम क्या करेंगे ना, अच्छे से उंगली के मदद से दबा देंगे और यहाँ पर हम कुछ इस तरह से शेप देंगे और इसको ही हम क्या करेंगे ना, जो हमारा फादर का बॉडी का हिस्सा है वहाँ पर और यहाँ पर थोड़ा सा ग्लू लगाएँगे, यहाँ पर हम चिपकाएँगे। ये वाला हमारा जो हैंड का हिस्सा है, मतलब कि हाथ का जो हिस्सा है, इसको कुछ इस तरह से हम चिपकाएँगे। तो चिपकने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं, यहाँ पर कुछ खाली खाली लग रहा था। तो मैंने सोचा कि नहीं, यहाँ पर जो मैंने डॉटर बनाया है उसका सर और बॉडी पार्ट बहुत डिस्टेंस हो गया है। तो मैंने क्या किया ना, उस दोनों को थोड़ा सा क्लोज़ कर लिया है और ये वाला जो हाथ का हिस्सा है फादर का, तो उसको मैंने थोड़ा सा और अच्छे से शेप दे दिया। अभी हम इसको भी यहाँ पर चिपकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर बहुत क्यूट लग रहा है। अभी हम क्या करेंगे ना, क्यूट क्यूट सी छोटी छोटी सी दो दिल बनाएंगे। तो क्ले को कुछ इस तरह से उंगली के मदद से रोल करेंगे और यहाँ पर मैं एक स्टिक का इस्तेमाल करूँगी और ऊपर के हिस्से को मैं यहाँ पर स्टिक के मदद से दबा दूँगी। मतलब कि हमें हार्ट का शेप चाहिए, मतलब कि दिल का शेप चाहिए था, तो मैंने कुछ इस तरह से बना लिया है। और इसको हम क्या करेंगे ना, हमारी जो craft है वहाँ पर हम लगाएंगे। तो देखिए अभी से कितना क्यूट लग रहा है। तो अभी हम इसको कलर करेंगे। तो कलर करने के लिए मैंने यहाँ पर ब्लैक एक्रेलिक कलर का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ पर कोई भी कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने सोचा ब्लैक कलर करूँगी तो और भी अट्रैक्टिव लगेगा। और यहाँ पर हम दिल को बेबी पिंक कलर से कलर करेंगे। तो यहाँ पर मुझे थोड़ी सी क्रिएटिविटी करनी थी, इसके लिए मैंने ग्लिटर का इस्तेमाल किया है। आप ये वाला पार्ट को स्किप कर सकते हैं। तो देखो एक्रेलिक कलर में थोड़ी सी स्टिकीनेस होती है, तो मैंने सोचा कलर करने के तुरंत बाद ही मैं अगर ग्लिटर लगा दूंगी वो चिपक जाएगा। तो देखिए अच्छे से चिपक भी गया है। तो पहले मैंने जो इनविटेशन कार्ड का इस्तेमाल किया था उसमें से ये वाला हिस्सा बच गया था। तो इसको हम क्या करेंगे ना, जो चारों तरफ के कॉर्नर है उसको थोड़ा थोड़ा सा कट करेंगे और ऊपर हम लगाएंगे, मतलब कि craft के ऊपर हम लगाएंगे। यहाँ पर एक छोटी सी मैसेज लिखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, अगर आप सभी के पास इनविटेशन कार्ड नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पर ड्राइंग शीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये वाला जो मैसेज मैं लिख रही हूँ, मैंने इसको नेट से सर्च किया था, आप अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं। तो पहले तो मैंने मैसेज को ब्लू पेन से लिखा था, पर इतना अच्छा नहीं लगा तो मैंने इसके ऊपर ब्लैक पेन से लिख लिया। तो फ्रेंड्स, हमारी जो craft है वो ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो गई है और थोड़ा सा काम बाकी है। मतलब कि ये वाला जो हमने फ्रेम बनाया था उसके पीछे हम एक स्टैंड लगाएंगे, जैसे कि हमारा जो craft है वो हम जहाँ पर भी रखेंगे वो खड़ा रहेगा, गिरेगा नहीं। तो कार्डबोर्ड के मदद से मैंने कुछ इस तरह से कट कर लिया है। इसको हम क्या करेंगे ना, craft के पीछे तरफ हम लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पर अच्छे से चिपका दिया है और ये वाला जो हिस्सा है वो अच्छे से ऊपर नीचे भी हो रहा है। अभी हम इसको खड़ा करके देखते हैं तो देखिए वो गिर नहीं रहा है। अभी हमारा जो प्लान है वो सक्सेस हो गया है। तो हमारी craft ख़त्म हो गई है। चलिए इसका फाइनल लुक देखते हैं।
तो फ्रेंड्स आई होप कि आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ और एक वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye, happy Father's Day.